कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC e-pathshala classes को और करें अपने CGPSC and Vyapam का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC e-pathshala में। CGPSC e-pathshala में आज हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं अध्याय दो जनसंख्या। इस बार इकोनॉमिक सर्वे के अध्याय दो जनसंख्या वाले टॉपिक में आपको छत्तीसगढ़ के 33 जिलों के आधार पर आंकड़े पढ़ने के लिए मिलेंगे। गवर्नमेंट ने पहली बार वर्तमान में जो छत्तीसगढ़ में जो 33 जिले है उन 33 जिलों के आधार पर आंकड़े जारी किए हैं और बहुत से नवीनतम आंकड़े भी है। काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, थोड़ा ध्यान समझते हुए चलिएगा। देखिए, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को बता दूं कि हमारा CGPSC e-pathshala का छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 एवं छत्तीसगढ़ एवं केंद्रीय बजट 2023-24 का बुक मार्केट में अवेलेबल है। इस बुक को आप इन शहरों के बुक डिपो में जाकर के ले सकते हैं। यहाँ पे आपके शहरों के नाम, बुक डिपो के नाम, उनके कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे दर्शाए गए हैं। इन शहरों के बुक डिपो में जाकर के आप इस बुक को ले सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे CG Books Kart mobile app में भी जाकर के इस बुक को ऑनलाइन ऑर्डर कर घरों में फ्री होम डिलीवरी सर्विस के माध्यम से मंगा सकते हैं। CG Books Kart mobile app में आपको CGPSC e-pathshala की बुक के साथ साथ छत्तीसगढ़ के अन्य कोचिंग इंस्टीट्यूट, अन्य पब्लिकेशन के बुक भी इसमें अवेलेबल है, जिसे आप ऑनलाइन ऑर्डर कर घरों में फ्री होम डिलीवरी सर्विस के माध्यम से मंगा सकते हैं। दूसरा इंफॉर्मेशन, CGPSC e-pathshala का छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन का ऑनलाइन बैच शुरू हो रहा है आपके 1 मई 2023 से, जिसका रजिस्ट्रेशन ओपन हो चुका है। जो भी स्टूडेंट अपना रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं वो CGPSC e-pathshala mobile app में जाकर के अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। क्लासेस आपकी 1 मई 2023 से शुरू हो जाएगी। चलिए टॉपिक पे आते हैं, ध्यान दीजिएगा। अध्याय दो जनसंख्या, यहां पे मैंने शुरू में ही मेंशन कर दिया है जनगणना 2011 के वास्तविक एवं 2021-23 के अनुमानित आंकड़ों के अनुसार, और जितने भी आंकड़े हम पढ़ेंगे ये 33 जिलों के आधार पर है। लेकिन यहां पे ध्यान दीजिएगा, यहां पर लिखा हुआ है जनगणना 2011 वास्तविक एवं 2021-23 अनुमानित आंकड़े। अब एक वास्तविक और एक अनुमानित है, इसका मतलब क्या है? देखिए, हमारे देश में जो जनगणना है ये दाशमिक पद्धति पर आधारित है। प्रत्येक 10 साल में जो है जनगणना होती है। पिछले जनगणना की जो आंकड़े जारी किए गए थे वो 2011 में जारी किए गए थे। 10 साल बाद नवीनतम आंकड़े 2021 का जारी किया जाना था, लेकिन जनगणना 2021 का आंकड़ा अभी तक जारी नहीं किया गया। उसका कारण क्या है? जो कोरोना महामारी का जो दौर आया था उस कारण से सारे कामकाज रुके हुए थे, सारे सर्वे रुके हुए थे। बहुत से राज्यों में अब तक जनगणना के सर्वे नहीं हुए हैं। इस कारण से अभी नवीनतम जनगणना के डाटा पब्लिश नहीं हुए हैं। अब देखिए, यहां पर आपके आर्थिक सर्वेक्षण के चैप्टर 2 में हमारे छत्तीसगढ़ के स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा 33 जिलों के आंकड़े जारी कर दिए गए हैं, जिसमें कई जगह आपको 2021-2023 के अनुमानित आंकड़े आपको पढ़ने के लिए मिलेंगे। इस आधार पर संभवतः यह हम कह सकते हैं कि हमारे छत्तीसगढ़ में आपकी जनगणना 2023, 2021 का सर्वे पूरा हो चुका है। लेकिन इस आंकड़े को हम अनुमानित आंकड़ा मानेंगे। अनुमानित क्यों मानेंगे? क्योंकि ये जो आपकी जनगणना वाला जो टॉपिक है, जनगणना का जो विषय है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत आता है, केंद्र सरकार के अंतर्गत आता है। जब तक केंद्र सरकार के द्वारा ऑफिशियल तौर पर भारत के सभी राज्यों का जनगणना का डाटा पब्लिश नहीं कर दिया जाता, तब तक इन आंकड़ों को हम अनुमानित ही मान के चलेंगे।
ठीक है, तब तक इन आंकड़ों को हम अनुमानित मान के चलेंगे। 2011 का तो आंकड़ा 10 साल से हम पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है, पिछले 10 साल से 10-11 साल से हम पढ़ते आ रहे हैं, ये वास्तविक आंकड़ा है। अभी तक जो अभी जो आपके चैप्टर 2 में, हमारे आर्थिक सर्वेक्षण के चैप्टर 2 में कुछ जगह पे आपको 2021 और 2023 के अनुमानित, अनुमानित आंकड़े पढ़ने के लिए मिलेंगे। ये आंकड़े अनुमानित इसलिए है क्योंकि इसे अभी तक सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अप्रूवल नहीं मिला है, ठीक है। अब देखिए यहां पर हम आर्थिक सर्वेक्षण में जितने भी चीज कवर करेंगे, जो आपके यूट्यूब पे CGPSC pathshala यूट्यूब चैनल पे जो छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण का जो वीडियो सीरीज चल रहा है, इसमें मैं जो भी कंटेंट आपको बता रहा हूं ये हमारे छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण एवं बजट वाले बुक से ही लिया गया है। सारा कंटेंट बुक का ही है, ठीक है। कुछ चीजों को मैं आपको शॉर्टकट फॉर्म में और कुछ चीजों को एक्सप्लेन करके मैं बताऊंगा, ठीक है। कुछ डिटेल में, कुछ डिटेलिंग में मैं आपको बताऊंगा, तो थोड़ा ध्यान समझते हुए चलिएगा, ठीक है। बुक में अगर कहीं पे कुछ नया अपडेट आता है, क्या होता है ना कि बीच बीच में कुछ विभागों के द्वारा अलग से प्रशासनिक प्रतिवेदन जारी किया जाता है, तो उसको भी अपडेट करना जरूरी है। तो जहां पर अपडेशन होगा वहां पर मैं आपको पेज नंबर के साथ बता दूंगा, वहां पे अपडेट कर लीजिएगा। अगर कहीं पर करेक्शन होता है तो करेक्शन भी आपको साथों साथ बताते हुए चलूंगा, ठीक है। देखिए सबसे पहले नंबर पर है लिंगानुपात, सेक्स रेशियो। अब ये लिंगानुपात होता क्या है, इसे ध्यान समझिएगा। देखिए प्रति हजार, हजार पुरुषों की तुलना में, प्रति हजार पुरुषों की तुलना में, तुलना में महिलाओं की संख्या, महिलाओं की संख्या, यानी कि प्रति 1000 पुरुषों की तुलना में महिलाओं की संख्या कितनी है, यह कहलाता है लिंगानुपात या सेक्स रेशियो। देखिए कुछ जगह पर क्या लिखा हुआ मिलेगा, प्रति 1000 बालकों की तुलना में बालिकाओं की संख्या, प्रति 1000 लड़कों की तुलना में लड़कियों की संख्या, प्रति 1000 पुरुषों की तुलना में महिलाओं की संख्या, सारा एक ही है, ठीक है। देखिए यहां पे डेफिनेशन दिया गया है। अच्छा, जब हमने लास्ट क्लास कवर कराया था CG Economic Survey का चैप्टर 1, उसमें बहुत से स्टूडेंट के कमेंट आए कि सर जो आपने पिछले साल इकोनॉमिक सर्वे का बुक बनाया था एज it is पूरा का पूरा आपने इस साल के इकोनॉमिक सर्वे के बुक में उसे कट कॉपी पेस्ट कर दिया है, कोई भी नया चीज नहीं है। जो भी लोग ये सवाल कर रहे हैं ना, आपसे बड़ा बेवकूफ कोई नहीं है। आर्थिक सर्वेक्षण में केवल आंकड़े चेंज होते हैं, कॉन्सेप्ट या डेफिनेशन कभी चेंज नहीं होता। ये जो लोग बोल रहे हैं ना कि पिछले साल का इकोनॉमिक सर्वे का सारा डाटा इसमें उतार, अरे उसमें पढ़ के देखिए डाटा चेंज है, बुक का फॉर्मेट सेम है, फॉर्मेट सेम। देखिए मेरा उद्देश्य यह रहता है कि आपको ज्यादा मेहनत करने का जरूरत ना पड़े। मैं बुक का फॉर्मेट, ये ऐसा नहीं कि पिछले साल का फॉर्मेट और इस साल का फॉर्मेट, पिछले 3 साल से सेम फॉर्मेट मैं फॉलो कर रहा हूं। उसका कारण क्या है कि आपको ज्यादा मेहनत करने का जरूरत ना पड़े। जिस तरीके का टेबल आज से 2 साल पहले बना हुआ था वैसा ही टेबल अभी भी आपको मिलेगा और आगे आने वाले समय में भी आपको वैसा मिलेगा।
ताकि आपको मेहनत ना करना पड़े। जो लोग मेरे बुक को फॉलो कर रहे हैं वो कम से कम जो फॉर्मेट वो इतने समय से फॉलो कर रहे हैं तो उनको कुछ नयापन ना लगे। क्या चीजें पढ़ना चाहिए, क्या चीजें छोड़ना चाहिए, कहां से क्वेश्चन आ रहे हैं। जब कभी भी एग्जाम में कोई क्वेश्चन आता है तो मैं अलग से बताता हूं कि इस टेबल से क्वेश्चन आया है, एग्जाम में पूछा गया है, जाकर के उठा करके देख लीजिए। तो जबरदस्ती कोई नया नया एक्सपेरिमेंट करने से कोई मतलब नहीं है बुक में। फॉर्मेट फॉर्मेट वैसा ही रहता है, केवल आंकड़े चेंज होते हैं। अब ऐसा तो नहीं कि इस साल कोई नया आंकड़ा आया तो लिंगानुपात का डेफिनेशन चेंज हो जाएगा। तो कुछ कमेंट करने से पहले थोड़ा सोच लिया कीजिए। पिछले साल के बुक और इस साल के बुक को देखने में आपको सेम लगेगा, लेकिन उसका आंकड़ा चेंज है, उसके डाटा को चेंज किया गया है। जबरदस्ती नए नए चीजों को पढ़ करके काहे को मुसीबत ले रहे हो? नए नए एक्सपेरिमेंट करने से कोई मतलब नहीं है। जो चीज आपको दिया गया है, जिस फॉर्मेट में दिया गया है, वो आप ही के भलाई के लिए दिया गया है, ताकि आप ही को ज्यादा मेहनत करने की जरूरत ना पड़े। ठीक है, चलिए देखिए यहां पे डेफिनेशन। अगर मैं आपको अभी जो गवर्नमेंट का जो ऑफिशियल इकोनॉमिक सर्वे दिखाऊं, ये जो ये जो आपका चैप्टर टू है, इसको देखिए किस प्रकार का आपका गवर्नमेंट का ऑफिशियल इकोनॉमिक सर्वे आया है। देखिए आपको तो मैं यहां पर अगर आप बुक में देखेंगे तो आपको टेबल बना करके दिया हूं, जीवन प्रत्याशा का डेफिनेशन लिख करके दिया हूं, प्रजनन दर डेफिनेशन अलग से टेबल बना के दिया हूं। यहां पर देखिए अशोधित जन्म दर, मृत्यु दर, इसको मैंने बना करके दिया है। और गवर्नमेंट का देखेंगे ऑफिशियल जो गवर्नमेंट का जो इकोनॉमिक सर्वे है वो किस प्रकार से है, ये देखिए, ये देखिए, ये गवर्नमेंट का ऑफिशियल इकोनॉमिक सर्वे ये ऐसा दिया गया है, कोई टेबुलेशन फॉर्म नहीं है। बार डायग्राम में दर्शा दिया है, लाइन डायग्राम में दर्शा दिया है। ये इसको मैंने अलग से आपके लिए टाइप करके उसमें, हाँ चैप्टर टू में चेंज है वो आपको बुक में भी देखने के लिए मिलेगा। यहां आपका जो आपका लाइन डायग्राम में जो दर्शाया गया है, मैंने बकायदा उसको टेबुलेशन फॉर्म में आपको बना करके दिया है। ये देखिए, ये सारा लाइन डायग्राम में है, पढ़ सकते हैं, पढ़ लीजिए इसको, अवेलेबल है और सारा चीज इसमें इंग्लिश में मेंशन है। आपको तो मैं डेफिनेशन के साथ बता रहा हूं। ये देखिए total fertility rate, Hindi medium वालों को अलग से मैं पूरे डेफिनेशन के साथ दिया हूं कि प्रजनन दर क्या होता है, फर्टिलिटी रेट। यहां पर देखिए ये आपका नेट माइग्रेशन, ये प्रवासी, ठीक है, प्रवासन क्या होता है डेफिनेशन के साथ बताया है। उसके साथ यहां देखोगे ये क्या दिया हुआ है, curd birth rate actual and projected. यहां पे देखिए ये अब कई लोग यही पढ़ेंगे कि ये कर्ड है क्या, अशोधित जन्म दर, अशोधित मृत्यु दर, डेफिनेशन के साथ आपको मैंने बुक में बना करके दिया है। ठीक है, अब इकोनॉमिक सर्वे गवर्नमेंट का आया तो जैसे चाहूं वैसे चिपका चिपकाना मेरा उद्देश्य नहीं है, आपको समझ में आए उस, उसे देखते हुए मैं वीडियो भी बनाता हूं और अपने बुक का फॉर्मेट भी रखता हूं। वरना गवर्नमेंट ने यहां पे देखिए पूरे डाटा यहां पे इंग्लिश में पूरा डाला हुआ है, सारा डाटा जितने भी आपके डाटा आप यहां पे देखेंगे कहीं पर आपको डेफिनेशन नहीं मिलेगा। मैंने तो डेफिनेशन के साथ डाला है उसमें। ये देखिए ये गवर्नमेंट का ऑफिशियल इस तरीके से है।
तो कुछ चीज कमेंट करते हैं ना, देखिए मेहनत करते हैं ना हम, तो उसके बाद अगर ऐसे चीज कहीं कमेंट, मैं ये नहीं बोलता कि सारे लोगों का कमेंट ऐसे आता है, लेकिन हाँ कई कई बार ऐसे होते हैं कि कुछ लोगों के कमेंट देख करके दिमाग खराब हो जाता है, ठीक है। तो थोड़ा सा कमेंट करते हैं तो उस कमेंट को करने से पहले थोड़ा अच्छे से पढ़ लीजिए कि बुक में दिया क्या है, ठीक। चलिए ध्यान दीजिएगा, लिंगानुपात, अब मैंने यहां पे डेफिनेशन दिया है, समझिएगा। किसी क्षेत्र में, वही चीज है जो मैं, मैंने अभी आपको बताया, किसी क्षेत्र में प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की कुल संख्या लिंगानुपात कहलाती है। यह महिलाओं व पुरुषों का समानुपात का एक महत्वपूर्ण सूचक है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार हमारे देश का लिंगानुपात एक सौ, सॉरी, नौ सौ तिरालीस है, नाइन फोर्टी थ्री। अभी नौ सौ तिरालीस लिंगानुपात का मतलब क्या है, ध्यान दीजिएगा, प्रति एक हजार, एक हजार पुरुषों के कंपैरिजन में, पुरुषों के कंपैरिजन में 943 महिलाएं थी, ठीक है, 943 महिलाएं थी, यह कहलाता है लिंगानुपात, ठीक। 2011 के जो, 2011 के जो आंकड़े हैं जनगणना के, वास्तविक आंकड़े हैं। 2011 के आंकड़ों के अनुसार हमारे भारत देश का लिंगानुपात नौ सौ तिरालीस था, 943 था। भारत में लिंगानुपात सदैव महिलाओं के प्रतिकूल रहा है, यानी कि महिलाओं का जो आपका संख्या है वो हमेशा पुरुषों की तुलना में कम ही रहा है। अब देखिए वर्ष दो, वर्ष 1901 से लेकर के 1941 तक लिंगानुपात में लगातार गिरावट दर्ज की गई। लिंगानुपात को प्रभावित करने का, करने वाला सबसे महत्वपूर्ण कारक है कन्या भ्रूण हत्या, यानी कि जो लिंग परीक्षण कराया जाता है सोनोग्राफी के माध्यम से, और उसके बाद जैसे ही पता चलता है कि पेट में, मां के पेट में जन्म लेने वाली जो आपका शिशु है वो एक कन्या है, तो उसका मां के गर्भ में ही उसकी हत्या करवा दी जाती है। कन्या भ्रूण हत्या ये जो है महत्वपूर्ण कारण रहा है। अभी तो जो है इस लिंगानुपात के आंकड़े में काफी सुधार हुआ है, क्योंकि गवर्नमेंट ने ये जो सोनोग्राफी के माध्यम से जो लिंग परीक्षण कराया जाता है उसे पूर्णतः प्रतिबंधित करवा दिया है, ठीक है। अब देखिए यहां पे ध्यान दीजिएगा, भारत के, भारत एवं बड़े राज्यों का लिंगानुपात वर्ष 2021 अनुमानित। देखिए यहां पर 2021 का अनुमानित आंकड़ा बताया जा रहा है, ये 2011 के जनगणना के आंकड़े नहीं है, 2021 के आंकड़े हैं, ठीक है, जिसे अनुमानित कहा जा रहा है। ये अब इसको थोड़ा समझना, 2021 के अनुमानित आंकड़ों के अनुसार सर्वाधिक लिंगानुपात वाले अगर हम राज्यों की बात करें तो सर्वाधिक लिंगानुपात वाले राज्यों में हमारा छत्तीसगढ़ पहले स्थान पर है, ठीक है। भारत एवं बड़े राज्यों का जो लिंगानुपात है, जो सेक्स रेशियो है, 2021 के अगर हम अनुमानित आंकड़ों के अगर आधार पर चले तो हमारे छत्तीसगढ़ जो है लिंगानुपात के मामले में टॉप में है, पहले स्थान पर है। सेकंड नंबर पर है केरल। अब यहां पर ध्यान दीजिएगा, केरल से एक अंक ज्यादा है लिंगानुपात का हमारे छत्तीसगढ़ में, ठीक है। पहली बार हमारा छत्तीसगढ़ टॉप में है लिंगानुपात में। सेकंड नंबर पर केरल, छत्तीसगढ़ का लिंगानुपात 955, केरल का लिंगानुपात नौ सौ नौ सौ चौवन, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल थर्ड पोजीशन पर है 940 के साथ, ठीक है, 940 लिंगानुपात के साथ। जबकि सबसे न्यूनतम, सबसे दयनीय स्थिति में है आपका हरियाणा। हरियाणा का लिंगानुपात सबसे कम है, प्रति 1000 पुरुषों की तुलना में महिलाओं की संख्या आठ है। उसके बाद सेकंड लास्ट पोजीशन पर है आपका उत्तराखंड आठ सौ बासठ और आपके थर्ड पोजीशन पर है दिल्ली एनसीटी, जहां पर है आपका 869। दिल्ली एनसीटी का मतलब नेशनल कैपिटल टेरिटरी, ठीक है, दिल्ली एनसीटी। अब देखिए भारत का अगर हम सकल लिंगानुपात की बात करें 2021 के अनुमानित आंकड़ों के आधार पर तो यह है कितना, 900। अब देखिए यहां पर भारत के आंकड़े में भी गिरावट देखने के लिए मिलेगा, जहां पर 2011 के जनगणना के आंकड़ों के आधार पर भारत का लिंगानुपात कितना था, 943। अभी 2021 के अनुमानित आंकड़ों के आधार पर यह कितना है, 943 अंक की गिरावट दर्ज की गई है, ठीक है। अब देखिए छत्तीसगढ़ का अगर हम सकल लिंगानुपात की बात करें तो 2011 के जनगणना के वास्तविक आंकड़ों के आधार पर यह कितना था, यह था आपका एक सौ इक्यानवे, ठीक है, जबकि 2021 के अनुमानित आंकड़ों के आधार पर यह कितना है, 955। यहां पर भी गिरावट दर्ज की गई है, लेकिन हमारे आर्थिक सर्वेक्षण जो छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा जो पब्लिश किया गया है उसमें दावा किया जा रहा है कि हमारे छत्तीसगढ़ लिंगानुपात के मामले में आपके पहले स्थान पर है, ठीक है, लिंगानुपात के मामले में पहले स्थान पर है, पहला छत्तीसगढ़, दूसरा केरल और तीसरा उड़ीसा, पश्चिम बंगाल। और आपकी न्यूनतम है, सबसे कम, सबसे कम लिंगानुपात है आपका हरियाणा का, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसे करिएगा, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका जीवन प्रत्याशा। अब ये जीवन प्रत्याशा क्या है, देखिए लाइफ एक्सपेक्टेंसी, जीवन प्रत्याशा, किसी देश में लोगों के जीवित रहने की औसत अवधि जीवन प्रत्याशा कहलाता है। यानी कि एक देश के अंदर औसतन एवरेज एक मनुष्य कितना जीवन जीता है, ठीक है, उसका लाइफ साइकिल क्या है, कितना जीवन वह जीता है, कितने साल तक वो जीवित रहता है, उसका एवरेज। किसी देश में लोगों के जीवित रह, जीवित रहने की औसत अवधि जीवन प्रत्याशा कहलाती है। जीवन प्रत्याशा यह एक व्यक्ति के औसत जीवन काल का अनुमान है, एक व्यक्ति के औसत जीवन काल का अनुमान है, ठीक। भारत एवं बड़े राज्यों में अनुमानित जीवन प्रत्याशा लाइफ एक्सपेक्टेंसी 2021 से 2025 के लिए यह प्रोजेक्टेड है, ध्यान दीजिएगा। यहां भारत का आंकड़ा है, यहां पर छत्तीसगढ़ का आंकड़ा है। सर्वाधिक जीवन प्रत्याशा कौन से राज्य का है, सबसे कम जीवन प्रत्याशा किस राज्य का है। अब देखिए अगर हम बात करें बा, बात करें भारत में, भारत में पुरुषों का मेल, पुरुषों की जो जीवन प्रत्याशा है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो है पुरुषों की, वो है आपका 69.40, ठीक है, 69.40 भारत में पुरुषों की जीवन प्रत्याशा है, जबकि महिलाओं की जीवन प्रत्याशा है 72.70, यानी कि लगभग 72-73 साल के आसपास महिलाओं के जो है ये जीवन की औसत अवधि है, जीवित रहने की औसत अवधि, यानी कि लगभग 72-73 साल तक जो है एक महिला जीवित रहती है औसतन, ठीक। अगर हम छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ में पुरुषों का, छत्तीसगढ़ में पुरुषों का जो आपकी जीवन प्रत्याशा है वो है 67.10, सड़सठ दशमलव एक शून्य, जबकि महिलाओं की जो जीवन प्रत्याशा है वो है 70.80, ठीक है, 70.80।
अगर हम बात करें सर्वाधिक, सर्वाधिक किस राज्य का है जीवन प्रत्याशा, तो वो है केरल 73.50, ठीक है, पुरुषों का। और महिलाओं की जीवन प्रत्याशा में कौन सा राज्य अग्रणी पूछा जाए तो केरल 79.20, दोनों में केरल। सबसे न्यूनतम किसका है बोला जाए तो पुरुषों की जीवन प्रत्याशा के मामले में सबसे न्यूनतम है मध्य प्रदेश 66.70। महिलाओं की जीवन प्रत्याशा के मामले में सबसे न्यूनतम है आपका उत्तर प्रदेश 69.10। हमारे लिए छत्तीसगढ़ का आंकड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये अनुमानित आंकड़ा, ये प्रोजेक्टेड है। अभी क्या चल रहा है 2023, यहां पे 2021 से 2025 का आपका एवरेज बताया जा रहा है, ठीक है, एक अनुमानित आंकड़ा बताया जा रहा है कि भारत में, भारत में पुरुषों की जीवन प्रत्याशा 69.40, महिलाओं की जो है 72.70, छत्तीसगढ़ में पुरुषों की जीवन प्रत्याशा 67.10 और महिलाओं की जो है 70.80। ये जीवन प्रत्याशा है, यानी कि क्या है, लोगों के जीवित रहने की औसत अवधि, एवरेज, ठीक है। अगर हम दोनों आंकड़ों पर अगर, अगर हम ध्यान देंगे तो पुरुषों की तुलना में महिलाओं की जो जीवन प्रत्याशा है ये ज्यादा है। भारत एवं छत्तीसगढ़ दोनों में महिलाओं, महिलाओं में जो जीवन की प्रत्याशा है वो पुरुषों से अधिक है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ठीक। ये सारा डेफिनेशन आपको ऑफिशियल गवर्नमेंट की इकोनॉमिक सर्वे में नहीं मिलेगा, ये मैंने अलग से मेंशन किया हुआ है। अब देखिए प्रजनन दर, ये प्रजनन दर क्या है इसको ध्यान समझना। प्रजनन दर यानी कि फर्टिलिटी रेट, प्रजनन दर यानी कि महिला जो है, एक महिला जो, जो एक औसतन एज ग्रुप में, एक पर्टिकुलर एज ग्रुप में एक महिलाओं के, एक महिला के द्वारा बच्चों की जन्म देने का दर, ठीक है। देखिए डेफिनेशन समझिएगा, प्रजनन दर क्या होता है, महिला के एक विशेष वर्ग द्वारा, विशेष वर्ग यानी कि यहां पर एक एज ग्रुप बताया जा रहा है 15 से 59 वर्ष, ठीक है, महिलाओं के एक विशेष वर्ग द्वारा उनकी प्रजनन आयु, ठीक है, उनकी प्रजनन आयु की अवधि में पैदा किए गए बच्चों की औसत संख्या के बराबर होती है, यह प्रजनन दर कहलाता है। अगर सामान्य भाषा में हम बात करें, बच्चे पैदा कर सकने की आयु, यानी कि एक महिला, एक माता, उसकी जो आयु है ये सामान्यतः माना जाता है कि 15 से लेकर के 15 वर्ष से लेकर के आपके 49, ठीक है, 49 वर्ष, 49 वर्ष तक जो है महिलाओं में आपका बच्चा पैदा कर सकने की आयु मानी जाती है, ठीक है। सामान्य भाषा में बच्चा पैदा कर सकने की आयु जो कि आमतौर पे 15 से लेकर के 49 वर्ष मानी जाती है, वाली प्रति 1000 स्त्रियों की इकाई के पीछे जीवित जन्मे बच्चों की संख्या, ठीक है, प्रति 1000 स्त्रियों के पीछे जीवित जन्मे बच्चों की संख्या, यह प्रजनन दर कहलाती है, ठीक है। अब देखिए ध्यान समझना, भारत एवं बड़े राज्यों में अनुमानित प्रजनन दर फर्टिलिटी रेट वर्ष 2021-25, ठीक है, वर्ष 2021-25 के अनुमानित आंकड़ों के अनुसार अगर हम भारत में, भारत में अगर हम प्रजनन दर की बात करें तो वो है 1.94, ठीक है, 1.94। भारत में सर्वाधिक प्रजनन दर किस राज्य का है पूछा जाए तो वो है बिहार, 2.92। सबसे कम प्रजनन दर किस राज्य का है पूछा जाए तो वो है आपका पश्चिम बंगाल 1.51, ठीक है, 1.51। और छत्तीसगढ़ की अगर हम बात करें तो देखिए छत्तीसगढ़ में 2009 से 11 के मध्य जो प्रजनन दर था वो था आपका 2.80, जबकि वर्ष 2021 से 25 के मध्य अनुमानित प्रजनन दर है 2.05, ठीक है, 2.05, 2.05। अब देखिए प्रजनन दर के आंकड़े पिछले दो साल से इकोनॉमिक सर्वे में पूछे जा रहे हैं, लेकिन वो जो आंकड़े पूछे जा रहे हैं वो national family health survey report five के डाटा पूछे जा रहे हैं, ठीक है। वो अब देखिए एग्जाम में जो भी आंकड़ा पूछा जाएगा ना उसमें मेंशन होगा कि राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सूचकांक के अनुसार या फिर आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के आंकड़ों के अनुसार। तो जो चीज पूछ रहा है ना उसको ध्यान में, उसको पढ़ते हुए अपने आंसर को सेलेक्ट कीजिएगा, ठीक है। दोनों के आंकड़े अलग-अलग है। यहां पर अभी जो हम आंकड़े पढ़ रहे हैं ये सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम के रिपोर्ट के आधार पर है, और साथ साथ जो national family and health department है सेंट्रल गवर्नमेंट की, उसके अनुमानित आंकड़ों से उठाया गया है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, जीव प्रजनन दर क्या होता है कि स्त्रियों के एक विशेष वर्ग द्वारा उनकी प्रजनन आयु की अवधि में पैदा किए गए बच्चों की औसतन संख्या, ये औसतन संख्या के बराबर होती है प्रजनन दर। सामान्य भाषा में बच्चे पैदा कर सकने की आयु, जो कि आमतौर पर 15 टू 49 जो आपके एज ग्रुप है उन्हें माना जाता है, उसमें प्रति 1000 स्त्रियों की इकाई के पीछे जीवित जन्मे बच्चों की संख्या, ये प्रजनन दर कहलाती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका अशोधित जन्म दर एवं मृत्यु दर। अशोधित जन्म दर एवं मृत्यु दर ये क्या होता है? कर्ड बर्थ रेट एवं डेथ रेट। अब देखिए डेफिनेशन समझ लीजिए ये है क्या। किसी क्षेत्र विशेष में, यानी कि पर्टिकुलर किसी एरिया में, किसी क्षेत्र विशेष में प्रति हजार जनसंख्या के पीछे किसी वर्ष, यहां किसी वर्ष का मतलब जनरली एक वर्ष का डाटा निकाला जाता है, किसी वर्ष में पंजीकृत जीवित जन्मों की संख्या को अशोधित जन्म दर कहा जाता है। यहां पर जीवित जन्म लेकिन कैसे होने चाहिए? पंजीकृत होने चाहिए, ठीक है। किसी क्षेत्र विशेष में प्रति हजार जनसंख्या के जनसंख्या पर एक वर्ष में पंजीकृत जीवित जन्मों की संख्या अशोधित जन्म दर कहलाती है। अगर अशोधित मृत्यु दर की अगर हम बात करें, किसी क्षेत्र विशेष में किसी वर्ष, यानी कि जनरली एक वर्ष, किसी वर्ष के दौरान प्रति हजार जनसंख्या के पीछे मृतकों की संख्या अशोधित मृत्यु दर कहलाती है।
ये जो डेफिनेशन है ना, ये मेंस आंसर राइटिंग में काम आएगा, ठीक है। अगर जनसंख्या टॉपिक से कोई एक आधी ऐसा टॉपिक आता है कि अशोधित जन्म दर से आप क्या समझते हैं, अशोधित मृत्यु दर से आप क्या समझते हैं, तो वहां पर आपको काफी हेल्प मिलेगी इस फॉर्मूले को लिखने पर, इस डेफिनेशन को लिखने पर। देखिए अगर हम इसके फॉर्मूला की बात करें, अशोधित जन्म दर, ये होता क्या है, वर्ष के दौरान, यहां पे वर्ष के दौरान जनरली एक वर्ष लिया जाता है, वर्ष के दौरान जीवित पैदा हुए बच्चों की संख्या डिवाइडेड बाय वर्ष के मध्य क्षेत्र की जनसंख्या। यानी कि मान लीजिए अगर एक जनवरी से लेकर के एक जनवरी से लेकर के 31 दिसंबर के मध्य अगर आंकड़ा निकाला जा रहा है तो बीच का वर्ष कौन सा होगा, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जून और जुलाई के मध्य, जून और जुलाई के मध्य उस क्षेत्र विशेष की जनसंख्या क्या थी वो यहां पे आपका पुट किया जाएगा वो डाटा। वर्ष के मध्य क्षेत्र की जनसंख्या मल्टीप्लाई बाय 1000, तब निकलेगा आपका अशोधित जन्म दर। ये डेफिनेशन आप, आपसे जो है प्री में तो पूछा जाने की संभावना कम है, डायरेक्ट आंकड़ा पूछेगा, लेकिन मेंस आंसर राइटिंग में ये काम आएगा, ठीक है। अगर हम अशोधित मृत्यु दर की बात करें तो वर्ष के दौरान मौतों की संख्या, यानी कि जो मौत हुई है एक वर्ष के दौरान, और वर्ष के मध्य उस क्षेत्र की जनसंख्या क्या थी, यानी कि एक वर्ष के बीच में जो आपका मान लीजिए एक जनवरी से लेकर के इकतीस दिसंबर के मध्य एक साल का डाटा निकाला जा रहा है, तो बीच में जून जुलाई में उस क्षेत्र विशेष की जनसंख्या क्या थी मल्टीप्लाई बाय एक हजार, यह होगा आपका अशोधित मृत्यु दर, ठीक है। अब इसके आंकड़ों पर हम चर्चा करते हैं, ध्यान दीजिएगा। भारत एवं छत्तीसगढ़ में अशोधित जन्म व अशोधित मृत्यु दर। देखिए यहां पे अशोधित जन्म दर के आंकड़े हैं, एक तरफ वास्तविक आंकड़ा है जो कि 2011 से 2015 का है, दूसरी तरफ 2021 से 2025 के अनुमानित आंकड़े हैं भारत और छत्तीसगढ़ के। ध्यान दीजिए, भारत में जो अशोधित जन्म दर है वो 2011-15 के मध्य वास्तविक जो डाटा है वो है आपका 20.1, 20.1, ठीक है, जबकि छत्तीसगढ़ का वास्तविक अशोधित जन्म दर 2011-15 के मध्य है 22.5, ठीक है। जबकि नवीनतम आंकड़ों की अगर हम बात करें 2021 से 2025 के मध्य अनुमानित आंकड़ों की अगर हम बात करें तो भारत का अशोधित जन्म दर है आपका 16.0, ठीक है, जबकि छत्तीसगढ़ का अशोधित जन्म दर 2021 से 2025 के मध्य अनुमानित है 17.8, ठीक। अब देखिए अशोधित मृत्यु दर, अगर हम 2011-15 के वास्तविक आंकड़ों की बात करें तो भारत में जो आपका अशोधित मृत्यु दर है 2011 से 15 के मध्य 7.2, छत्तीसगढ़ का अशोधित मृत्यु दर है 8.1, ठीक है। जबकि हम अनुमानित आंकड़ों की बात करें तो 2021 से 25 के मध्य भारत का अशोधित मृत्यु दर है आपका 7.0, 7.0, छत्तीसगढ़ का अशोधित मृत्यु दर है 7.3, ठीक है। ये अनुमानित आंकड़े हैं, ये वास्तविक आंकड़े हैं, ठीक।
चलिए अगले टॉपिक पे आते हैं, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट है आपका प्रवासन। प्रवासन या नेट माइग्रेशन, ये होता क्या है इसे समझिएगा। प्रवासन का मतलब किसी एक क्षेत्र को छोड़ करके दूसरे क्षेत्र में जाकर के बसना, एक स्थान को छोड़ करके दूसरे स्थान पर जाकर के बसना। उसके बहुत से कारण हो सकते हैं। शिक्षा के कारण, मान लीजिए आपको आगे की पढ़ाई करनी है तब आप किसी दूसरे जगह पर जाकर के बस रहे हैं, आप रोजगार के लिए किसी दूसरे जगह पर जाकर के बस रहे हैं, मजदूरी के लिए बहुत से लोग दूसरे राज्यों में जाकर के बसते हैं, ये सभी के सभी कहलाता है आपका प्रवासन। ठीक है, देखिए डेफिनेशन क्या है। अंतर्राष्ट्रीय प्रवासन संगठन संयुक्त राष्ट्र प्रवासन एजेंसी जो है एक प्रवासी को किसी भी ऐसे व्यक्ति के रूप में परिभाषित करता है जो अपने निवास स्थान से दूर किसी अन्य राज्य या देश में स्थानांतरित हो रहा है या स्थानांतरित हो गया है। ठीक है, यहां पे राज्य की बात हो रही है, यहां पे देश की बात हो रही है, जैसे कि एनआरआई। ठीक है, अब देखिए यह या तो स्वैच्छिक या मजबूरीवश हो सकता है, जिसमें रोजगार, रोजगार जो है ये स्वैच्छिक है। मान लीजिए किसी का गूगल में, फेसबुक में जॉब लगा तो वो दूसरे देश में जाके सेटल हो रहा है। आपदा के बढ़ते परिणाम के कारण हो सकता है, जैसे कि कोरोना महामारी का दौर, बहुत से जो मजदूर है वो कमाने के लिए दूसरे राज्य में गए थे, वो सभी के सभी वापस लौट के आए, एक साथ भारी मात्रा में माइग्रेशन देखने के लिए मिला। ठीक, उसके अलावा आर्थिक चुनौतियां एवं अत्यधिक गरीबी या संघर्ष जैसे कारक शामिल है। हाल ही के वर्षों में कोविड नाइनटीन महामारी भी प्रवासन का एक प्रमुख कारणों में से एक है। तो यह है आपके प्रवासन की परिभाषा। भारत के बड़े, भारत एवं बड़े राज्यों में अनुमानित प्रवासन नेट माइग्रेशन 2021-25 के आंकड़ों के अनुसार अगर हम बात करें तो भारत में सर्वाधिक माइग्रेशन, ठीक है, भारत में सर्वाधिक पुरुषों का सर्वाधिक माइग्रेशन और महिलाओं का सर्वाधिक माइग्रेशन देखने के लिए मिला आपके दिल्ली एनसीटी में। एनसीटी यानी कि नेशनल कैपिटल टेरिटरी, ठीक है, दिल्ली एनसीटी में आपको सर्वाधिक माइग्रेशन देखने के लिए मिला महिला और पुरुषों दोनों के मामले में, जबकि सबसे कम माइग्रेशन आपका देखने के लिए मिला बिहार में, महिला हो या पुरुष दोनों के कंडीशन में। ठीक, आंकड़े देखिए, आंकड़े याद कर सकते हैं, बहुत बेटर है, नहीं याद करेंगे, लेकिन मैक्सिमम किस में था, मिनिमम किस में था, ये कम से कम याद रखिए। सर्वाधिक माइग्रेशन कहां से हुआ, ये हुआ आपके दिल्ली से। सबसे कम माइग्रेशन कहां से हुआ, ये हुआ आपके बिहार से। ठीक है, महिला और पुरुष, पुरुष दोनों के मामले में। छत्तीसगढ़ में अगर पुरुष और महिला दोनों कंडीशन में अगर हम बात करें तो 2021-25 के मध्य माइग्रेशन रहा शून्य दशमलव शून्य नौ, ठीक है, शून्य दशमलव शून्य नौ, जीरो पॉइंट जीरो नाइन। ठीक, तो ये था आपका माइग्रेशन। नेक्स्ट टॉपिक देखिए, नेक्स्ट है भारत की कुल जनसंख्या में से छत्तीसगढ़ की जनसंख्या का प्रतिशत। अब इसको तो हम जनगणना 2000 आंकड़े में बहुत पहले से पढ़ते हुए आ रहे हैं। ठीक है, देखिए क्या बोला जा रहा है, भारत की कुल जनसंख्या में से छत्तीसगढ़ की कुल जनसंख्या का प्रतिशत। 2011 की जनगणना के आधार पर भारत की कुल जनसंख्या का 2.11% आबादी हमारे छत्तीसगढ़ में निवास करती है। 2011 के आंकड़े अभी तक हम पढ़ते आ रहे हैं। भारत की कुल जनसंख्या का 2.11% आबादी हमारे छत्तीसगढ़ में निवास करती है। छत्तीसगढ़ की जनसंख्या 2.55 करोड़ है, ठीक है, 2.55 करोड़ हमारे छत्तीसगढ़ की जनसंख्या है। भारत में निवास करने वाली कुल शहरी आबादी का एक दशमलव पांच सात प्रतिशत आबादी हमारे छत्तीसगढ़ के शहरी क्षेत्रों में निवास करती है। ठीक है, भारत में निवास करने वाली कुल ग्रामीण आबादी का 2.35% आबादी हमारे ग्रामीण क्षेत्र में निवास करती है। ठीक, तो ये तो था आपका वास्तविक आंकड़ा जो कि जनगणना 2011 का आंकड़ा था। अनुमानित आंकड़ा जो मैंने आपको बताया, लाइन डायग्राम जो बनाया गया है, उस लाइन डायग्राम में 2021, 22, 23, 24, 24 इसको 25 कर लीजिएगा, ठीक है, 25 ये आंकड़े दर्शाए गए हैं। उस आंकड़े में ज्यादा चेंजेस देखने के लिए नहीं मिला है। एक प्रोजेक्टेड बताया जा रहा है कि 2021 में हमारे जो छत्तीसगढ़ है वो देश की कुल जनसंख्या का छत्तीसगढ़ में 2.16% आबादी निवास कर, कर रही है, 22 में 2.17%, 23 में 2.17% और आगे आने वाले समय में अनुमानित है कि 2024 में 2.18 और 2025 में 2.18% आबादी भारत की कुल जनसंख्या का छत्तीसगढ़ में निवास करेगी। ठीक है, ये एक प्रोजेक्टेड डाटा निकाला गया है, एक अनुमानित आंकड़ा निकाला गया है। वैसे ही आपके शहरी क्षेत्र के है, वैसे ही ग्रामीण क्षेत्र के है। इसमें आपके लिए इंपॉर्टेंट केवल यही है, जो वास्तविक जो है उसी से पूछा जाएगा, अनुमानित से पूछे जाने की जो प्रश्न बनने की संभावना बहुत कम है। ठीक, इस बार बहुत ऐसे डाटा डाला है आपके इस चैप्टर टू में जो कि बहुत से डाटा ऐसे लग रहे हैं कि पूछे जाने की संभावना कम है। क्यों? क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट से तो अप्रूवल मिला ही नहीं है अभी तक। नेक्स्ट देखिए, अब देखिए छत्तीसगढ़ में जो आपके प्रदेश के 33 जिलों के आधार पर जनसंख्या, 33 जिलों के आधार पर जनसंख्या बताया है। इसमें 33 जिलों का जनगणना 2011 के आधार पर वास्तविक जनसंख्या 33 जिलों की क्या है, यानी कि जो अभी बाद में जो आपके जो पांच जिले बने हैं, ठीक है, अगर हम गोरेला पेंड्रा मरवाही को भी ले ले तो छह जिले, जो बाद में जो आपके जिले बने हैं, इन जिलों को लेकर के, ठीक है, इन जिलों के साथ जो है इन सभी जिलों के आंकड़े अभी इसमें दर्शा दिए गए हैं इस साल की इकोनॉमिक सर्वे में। ठीक, देखिए जनसंख्या 2011 के वास्तविक आंकड़े में भी आपको पूरा 33 जिले के आंकड़े बता दिए गवर्नमेंट ने। इसके साथ साथ आपकी जनसंख्या दो, 2023 में जो अनुमानित जनसंख्या क्या है छत्तीसगढ़ के 33 जिलों की, वो भी बता दिया है। ठीक, सबसे पहले हम देख लेते हैं कि कुल जनसंख्या क्या है। देखिए जनगणना 2011 के अनुसार, यहां पर शायद करेक्शन है, देखिए यहां पर करेक्शन कीजिएगा, ये जन, कुल जनसंख्या 2011 है, कुल जनसंख्या 2011। जनगणना 2011 के अनुसार छत्तीसगढ़ की जनसंख्या है 2.55 करोड़, 2.55 करोड़ छत्तीसगढ़ की कुल जनसंख्या है 2011 की जनगणना के आधार पर। ठीक है, 2011 की जनगणना के आधार पर। जबकि अगर 2023 के अनुमानित आंकड़ों के आधार पर अगर हम बात करें तो छत्तीसगढ़ की जनसंख्या है 3.01 करोड़, ठीक है, ये अनुमानित है। क्या है? अनुमानित है 2023 में। 2011 की जनगणना के अनुसार छत्तीसगढ़ की जनसंख्या कितनी है? वो है 2.55 करोड़। अभी अगर 2023 के आधार पर अनुमान करें तो अभी 2023 में छत्तीसगढ़ की कुल जनसंख्या अनुमानित है 3.01 करोड़। अगर हम बात करें तो 0.46 46 करोड़, यानी कि लगभग आपका 46 लाख के आसपास आबादी बढ़ी है, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। ठीक है, तो देखिए अब ध्यान दीजिएगा, 33 जिलों के आधार पर अगर हम बात करें तो 33 जिलों के आधार पर सर्वाधिक सर्वाधिक किसका है और न्यूनतम किसका है। जनगणना 2011 की आंकड़ों के आधार पर रायपुर 21 लाख, ठीक है, मैं लगभग लगभग डाटा बता रहा हूं, एग्जैक्ट डाटा आप यहां पे पढ़ेंगे। लगभग 21 लाख, साढ़े इक्कीस लाख के आसपास रायपुर की जनसंख्या थी। दुर्ग की जनसंख्या 17 लाख के आसपास थी और थर्ड नंबर पर बिलासपुर जो है ये 16 लाख के साथ तीसरे पोजीशन पर था, ये जनसंख्या थी। अगर हम 2023 के अनुमानित आंकड़ों की बात करें तो रायपुर अभी फर्स्ट पोजीशन पर है, लगभग 26, 26 का इसको 27 लाख आप बोलेंगे, 26 जो है आपका 26.99 है, ठीक है, छब्बीस लाख निन्यानवे हजार दो सौ चालीस, लगभग 27 लाख के आसपास है। उसके बाद सेकंड नंबर पर जहां पर यहां दुर्ग था 2011 में, सेकंड पोजीशन पर आ गया है आपका बिलासपुर, लगभग 20 लाख आबादी के साथ, और थर्ड नंबर पर है हमारा दुर्ग, लगभग 19 लाख आबादी के साथ। ठीक, तो सबसे पहले तो आप टॉप फाइव स्टेट को, टॉप फाइव डिस्ट्रिक्ट को आप याद रखेंगे, शुरू के पांच को। ठीक है, कई बार क्या होगा कि घटते क्रम में कौन सा आपका एक युग्म सही है ऐसा पूछ देगा। ठीक है, जनसंख्या के आधार पर घटते क्रम में दर्शाइए या घटते क्रम का कौन सा एक आपका विकल्प सही है, ऐसे प्रश्न पूछेगा। तो 2011 की जनगणना के आधार पर पहले नंबर पर रायपुर, दूसरे में दुर्ग, तीसरे में बिलासपुर, चौथे में कोरबा और पांचवा में रायगढ़। अगर 2023 के अनुमानित आंकड़ों के आधार पर अगर हम बात करें तो पहले में रायपुर, दूसरे में बिलासपुर आ गया, तीसरे में है दुर्ग, चौथे में बलौदाबाजार और पांचवा में सक्ती। अब देखिए बलौदाबाजार से जो नवगठित जिला बना है सारंगढ़ बिलाईगढ़, तो बलौदाबाजार से बिलाईगढ़ वाला हिस्सा अलग होने के बाद भी इसकी जनसंख्या देखिए फोर्थ पोजीशन पर है, ठीक है, और कोरबा जो है ये फिफ्थ पोजीशन पर है। तो टॉप फाइव के नाम कम से कम याद रखिएगा। और सबसे कम आबादी की अगर हम बात करें तो सबसे कम आबादी, सबसे कम आबादी 33 जिलों के आधार पर वो है आपके नारायणपुर की, दोनों में नारायणपुर की। सेकंड लास्ट है सुकमा और थर्ड लास्ट है आपका बीजापुर। ठीक है, लास्ट के तीन को याद रख लीजिएगा। आपका second last Bijapur, sorry last जो है आपका नारायणपुर, उसके उससे थोड़ा सा ज्यादा आबादी है सुकमा की, उससे थोड़ी सी ज्यादा आबादी है आपके बीजापुर की। ठीक है, जनगणना यहां पे 2011 कीजिएगा, कुल जनसंख्या 2011 की जनगणना के आंकड़ा के आधार पर है 2.55 करोड़, 2023 के आंकड़ों के आधार पर 3.01 करोड़। ठीक, तो इस आंकड़े को याद कीजिएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका छत्तीसगढ़ के 33 जिलों की साक्षरता दर, लिटरेसी रेट। अगर हम बात करें 2011 की जनगणना के आधार पर, 2011 की जनगणना के आधार पर छत्तीसगढ़ की जो साक्षरता दर है वो थी आपकी 70.28 परसेंट, सत्तर दशमलव दो आठ प्रतिशत। जबकि 2023 में अनुमान यह लगाया जा रहा है कि छत्तीसगढ़ की जो साक्षरता दर है वो चौहत्तर दशमलव पांच तीन प्रतिशत अनुमानित है, 74.53 परसेंट अनुमानित है। ठीक है, 2011 की जनगणना के अनुसार 70.28, सत्तर दशमलव दो आठ प्रतिशत, जबकि 2023 की आंकड़ों के आधार पर चौहत्तर दशमलव पांच तीन प्रतिशत अनुमानित है। ठीक, अब देखिए इसमें भी जो है हम टॉप थ्री डिस्ट्रिक्ट को देख लेते हैं। देखिए 2011 की जनगणना के आधार पर छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक साक्षर जिला जो है वो 2011 की जनगणना के आधार पर दुर्ग था, सेकंड नंबर पर रायपुर और थर्ड नंबर पर बालोद। अगर 2023 के आधार पर अगर हम बात करें तो 2023 के अनुमानित आंकड़ों के आधार पर सेम है, फर्स्ट में दुर्ग, सेकंड पे रायपुर, थर्ड पर बालोद। दुर्ग का लगभग आपका 82.56, रायपुर का 80.52 और बालोद का 80.28। अभी नवीनतम आंकड़ों के आधार पर दुर्ग का 86.21, रायपुर का 85.34 और बालोद का है आपका 82.53। टॉप थ्री सेम है। फोर्थ में राजनांदगांव, फिफ्थ में धमतरी। इसमें देखिए, इसमें फोर्थ में धमतरी आ गया, फिफ्थ में कोरबा। टॉप फाइव को कम से कम याद करते हुए चलना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, इस बार जनसंख्या टॉपिक से किस प्रकार क्वेश्चन बनेगा ये अनुमान लगाना थोड़ा सा कठिन है। देखिए यहां पर मोहिला मानपुर, अंबागढ़ चौकी, सारंगढ़, बिलाईगढ़, गोरेला पेंड्रा, मरवाही, ये सारे आंकड़े इसमें दर्शाए गए हैं। सक्ती, मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर, 33 जिलों के आधार पर पूरा आंकड़ा यहां पर दर्शाया गया है। साक्षरता दर हो गया। छत्तीसगढ़ के 33 जिलों में अनुसूचित जाति शेड्यूल्ड ट्राइब जनसंख्या 2023। देखिए इस बार जो है आपका जनसंख्या वाले टॉपिक में 33 जिलों के आधार पर अनुसूचित जनजाति की 2023 के ही आंकड़ों को दर्शा दिया गया है, ठीक है, ध्यान दीजिए। अगर हम बात करें 2023 के अनुमानित आंकड़ों के आधार पर छत्तीसगढ़ की कुल अनुसूचित जनजाति जनसंख्या 2023 ये अनुमानित है आपका 8967 720, ठीक है, यानी कि आपका उनब्बे, ठीक है, उनब्बे लाख सड़सठ हजार सात सौ बीस, ये है आपका 2023 के अनुमानित आंकड़ों के आधार पर अनुसूचित जनजाति जनसंख्या। अगर हम प्रतिशत की बात करें तो छत्तीसगढ़ की कुल जनसंख्या का, यानी कि 2023 के आंकड़ों के आधार पर छत्तीसगढ़ की जनसंख्या 3.01 करोड़ है, तो छत्तीसगढ़ की 2023 की कुल अनुमानित जनसंख्या का उनतीस दशमलव सात एक प्रतिशत, twenty nine point seven one percent आपकी अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है।
इसमें भी सबसे पहले हम टॉप थ्री डिस्ट्रिक्ट को देख लेते हैं कौन कौन से हैं। अगर हम बात करें 2023 के अनुमानित आंकड़ों के आधार पर छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति निवास कर रही है आपके बस्तर में, ठीक है, लगभग उनसठ हजार के आसपास, ठीक। सेकेंड नंबर पर है जशपुर, लगभग अंठावन हजार के आसपास, और थर्ड नंबर पर है कोरबा, लगभग छप्पन हजार के आसपास। ये जितने भी आंकड़े हैं लगभग लगभग में याद कीजिएगा, पूरा डाटा रखने का कोई मतलब नहीं है, ठीक। लगभग उनसठ हजार, ये तो आपको रेफरेंस के लिए मैंने पूरा टाइप करके दे दिया है, लगभग अंठावन हजार और लगभग छप्पन हजार, ऐसे करके थोड़ा याद कर लीजिएगा, ठीक। अगर परसेंटेज के हिसाब से हम बात करें तो सुकमा में निवास करने वाली कुल आबादी का बयासी दशमलव छह तीन प्रतिशत आबादी अनुसूचित जनजातियों की है 2023 के आंकड़ों के आधार पर। बीजापुर में निवास करने वाली कुल जनसंख्या का 79.10% आबादी जो है ये अनुसूचित जनजातियों की है। नारायणपुर में निवास करने वाली कुल जनसंख्या का सतहत्तर दशमलव छह आठ प्रतिशत आबादी अनुसूचित जनजातियों की है, ठीक। तो ये जो है इसमें 2011 के आंकड़ों को नहीं दर्शाया गया, इसमें 2023 के आंकड़ों को बताया गया इस साल की इकोनॉमिक सर्वे में, तो इसको कर लीजिएगा। और सबसे कम जनजाति जनसंख्या किस जिले में है, तो जनसंख्या देखिए आपका 32 पोजीशन पर है खैरागढ़ छुईखदान गंडई, और सबसे लास्ट है बेमेतरा। बेमेतरा में सबसे कम आपके अनुसूचित जनजाति निवास करती है। परसेंटेज के हिसाब से बात करें तो परसेंटेज के हिसाब से है रायपुर 4.38%, ठीक है। इतनी आबादी रायपुर में निवास करने वाली कुल जनसंख्या का मात्र 4.38% आबादी अनुसूचित जनजातियों की है, ठीक। नेक्स्ट देखिए प्रदेश का जनसंख्या घनत्व, यहां पर 2011 और 2023 के कंपेयर कंपेयर करते हुए यहां पर डाटा बताया गया है। अगर हम बात करें जनगणना 2011 की, तो जनगणना 2011 के आंकड़ों के अनुसार छत्तीसगढ़ का कुल जनसंख्या घनत्व है आपका 189, ठीक है, 189, 190। यह है छत्तीसगढ़ का कुल जनसंख्या घनत्व 2011 की जनगणना के अनुसार, ठीक है। प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करने वाले जो आपकी आबादी है वो कहलाती है आपकी जनसंख्या घनत्व, ठीक है, डेंसिटी। अब देखिए अगर हम बात करें 2023 की आंकड़ों के, अनुमानित आंकड़ों के आधार पर जनसंख्या घनत्व की अगर हम बात करें तो ये बढ़ गया है आपका 223, 223, ठीक। अब इसमें भी हम टॉप थ्री डिस्ट्रिक्ट को देख लेते हैं। टॉप थ्री डिस्ट्रिक्ट कौन कौन से जनसंख्या घनत्व के मामले में। देखिए 2011 की जनगणना के आधार पर, 2011 की जनगणना के आधार पर, वास्तविक आंकड़ों के आधार पर सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व था आपके दुर्ग का। सेकंड नंबर पर रायपुर, थर्ड नंबर पर बिलासपुर, फोर्थ नंबर पर जांजगीर चांपा और फिफ्थ नंबर पर है आपका सक्ती। देखिए दुर्ग में लगभग 749, रायपुर में 746, बिलासपुर में 460। देखिए कितना डिफरेंस दिख रहा है। जांजगीर चांपा में 835 और सक्ती में 400, 33 जिलों के आधार पर। अगर 2023 के अनुमानित आंकड़ों की अगर हम बात करें तो यहां पे देखिए फर्स्ट पोजीशन पर जहां पे 2011 में क्या था दुर्ग, इस बार हो गया रायपुर। सेकंड नंबर पर दुर्ग, थर्ड नंबर पर बिलासपुर, फोर्थ नंबर पर जांजगीर चांपा, फिफ्थ नंबर पर आपका सक्ती। केवल फर्स्ट और सेकंड का पोजीशन चेंज हुआ है। 2023 के आंकड़ों के आधार पर, अनुमानित आंकड़ों के आधार पर रायपुर का जनसंख्या घनत्व 932, दुर्ग का जनसंख्या घनत्व 835, बिलासपुर का जनसंख्या घनत्व पांच सौ तिरासी, जांजगीर चांपा का 509 और सक्ती का चार सौ बयासी, ये जनसंख्या घनत्व है। ठीक है, अगर हम लास्ट की बात करें सबसे कम जनसंख्या घनत्व किस जिले का है तो ध्यान दीजिएगा बीजापुर का, दोनों में बीजापुर, सेकंड लास्ट नारायणपुर, ये है आपका जनसंख्या घनत्व। यहां पे पूरे 33 जिलों के आंकड़े दर्शाए गए हैं। ठीक है, पूरे 33 जिलों के आंकड़े दर्शाए गए हैं, उसे देख लीजिएगा। अब यहां देखिए प्रदेश के 33 जिलों के अनुसूचित जाति यानी कि शेड्यूल्ड कास्ट की बात की, की जा रही है। यहां पर इस साल इकोनॉमिक सर्वे में केवल इसका 2021 का आंकड़ा दर्शाया गया है, सॉरी यहां पर 2011, 2011 के आंकड़े दर्शाए गए हैं। ठीक है, इसको थोड़ा ध्यान समझना। प्रदेश के 33 जिलों में अनुसूचित जाति शेड्यूल्ड कास्ट का जनगणना 2011 के आंकड़े। ठीक, अगर हम बात करें छत्तीसगढ़ में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जाति जनसंख्या, अनुसूचित जाति जनसंख्या 2011 के आंकड़ों के आधार पर यह है आपका बत्तीस चौहत्तर छह नौ। ठीक है, बत्तीस चौहत्तर छह नौ। यहां पर जो आप आंकड़ा देख रहे हैं ये आंकड़ा गलत है और ये आंकड़ा आपके गवर्नमेंट के इकोनॉमिक सर्वे में भी यही आंकड़ा दिया गया है। ठीक है, बत्तीस चौहत्तर छह नौ। अब देखिए ये आंकड़ा गलत क्या है, एक्चुअली में ये जो आंकड़ा है ये आपकी गवर्नमेंट सर्वे के ही बुक से आपका उठा करके यहाँ पे पुट किया गया है, लेकिन ये जो एक्चुअल डाटा होगा बत्तीस चौहत्तर टू सिक्स नाइन, यहां से टू गायब है। ठीक है, 2011 के आंकड़ों के आधार पर छत्तीसगढ़ में अनुसूचित जाति जनसंख्या थी बत्तीस लाख चौहत्तर हजार दो सौ उनहत्तर। ठीक है, ये उसकी जनसंख्या थी अनुसूचित जाति की। ठीक, अगर प्रतिशत की बात करें तो छत्तीसगढ़ की कुल जनसंख्या का 12.82 प्रतिशत। ठीक है, 2011 में छत्तीसगढ़ की कुल जनसंख्या क्या थी? 2.55 करोड़। 2.55 करोड़ आबादी में से 12.82 प्रतिशत आबादी अनुसूचित जातियों की थी। ठीक है, जनजाति नहीं, अनुसूचित जाति की। अगर हम टॉप थ्री डिस्ट्रिक्ट की बात करें, ठीक है, टॉप थ्री डिस्ट्रिक्ट की अगर हम बात करें तो पहले नंबर पर रायपुर, जहां पे सर्वाधिक अनुसूचित जाति निवास करती है, सेकंड नंबर पर बिलासपुर और थर्ड नंबर पर है आपका दुर्ग। ठीक, अगर हम प्रतिशत के आधार पर बात करें, 33 जिलों में सर्वाधिक अनुसूचित जाति निवास कर रही है आपके सारंगढ़ बिलाईगढ़ में, ठीक है। वर्तमान में 2011 के जनगणना के आधार पर 2011 के जनगणना के आधार पर सर्वाधिक अनुसूचित जाति निवास कर रही है कहां पर? सारंगढ़ बिलाईगढ़ में। सेकंड में मुंगेली और थर्ड में है आपका जांजगीर चांपा, ठीक है। ये ये जो है आपकी 2011 में प्रति 2011 में अनुसूचित जाति प्रतिशत, ये जनसंख्या है। जनसंख्या के आधार पर पहले में रायपुर, दूसरे में बिलासपुर, तीसरे में दुर्ग। प्रतिशत के आधार पर सारंगढ़ में निवास करने वाली कुल आबादी का 28.62% आबादी अनुसूचित जाति का है। मुंगेली की कुल आबादी का 24.76% आबादी अनुसूचित जाति का है। जांजगीर चांपा में निवास करने वाली कुल आबादी का 24.67% आबादी अनुसूचित जाति का है, जनगणना 2011 के आंकड़ों के आधार पर। इसमें 23 के आंकड़े या 21 के आंकड़े नहीं दर्शाए गए हैं, ठीक है। देखिए अगर हम लास्ट की बात करें तो सबसे कम सबसे कम अनुसूचित जाति निवास करती है कहां पर? सुकमा में। प्रतिशत के आधार पर भी है आपका सुकमा, जहां पे सबसे कम अनुसूचित जाति निवास करती है। तो ये है आपके छत्तीसगढ़ का आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 का जनसंख्या वाला टॉपिक, अध्याय 2, ठीक है। इस बार इस चैप्टर 2 से किस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाएगा ये बता पाना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इसमें मैक्सिमम जो आंकड़े हैं ये सभी के सभी आंकड़े आपके अनुमानित आंकड़े हैं, ठीक है। कोई वास्तविक डाटा नहीं है। वास्तविक डाटा कौन सा है? जिसे सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूव मिला हो, जैसे कि जनगणना 2011 के आंकड़े। तो उम्मीद है कि इस जनसंख्या वाले टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना थोड़ी सी कम है, ठीक है। लेकिन फिर भी हमारे एक सिलेबस का हिस्सा था इकोनॉमिक सर्वे का चैप्टर 2, तो उसे हमने कवर किया। तो किसी प्रकार का डाउट होगा तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पे नए नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।